हलो स्टुडेंट आज हम डिसकस करेंगे केमिस्ट्री इन एब्रीडे लाइफ जो ड्रक्स हैं उन्स ड्रक्स की ट्रिक्स हो स्टुडेंट अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं सबसे पहले आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको बहुत सबसे पहले जो ड्रक्स की कैटेगरी है वो है एंटासेड ऐसी ड्रक्स होती हैं जो एसे ड्रक्स के अगेस्ट काम करेंगे मतलब जब आपके पेट में गुड़ग ओती है तो उस टाइम पर एंटासेड दिये जाते हैं अब हमने जो टर्रिक बनाई है तो ट्रिक के अकॉर्डिंग क्या है एंटासेड का सबसे पहले जो ट्रीटमें वो और शी एक्च ने किया सो एंटासेड मतलब शीलिक्स, का ना नाम कैसे लर्न करोगे, so antacid में तीन ड्रग्स के नाम दे रखे हैं 12 में, ranitidine, semitidine और histamine, R मतलब ranitidine, C यानि semitidine और H यानि histamine, मतलब antacid यानि RCH, ranitidine, semitidine, histamine, अब ranitidine का अधर नाम से भी दे रखा, यह पूछ लिया जाता है कि gen tech किस से blog है, terramat किस से blog है, अब आपने तो यह रटे हैं ranitidine और semitidine, so इन्हें भी बताती हैं, so आप सबने देखी होगी राज मूवी, so जो यह ranitidine और gen tech है, यह है राज से, यानि RA मतलब ranitidine और Z मतलब gen tech, so आपको इसका ranitidine का दूसरा नाम gen tech लर्न हो गया, so ranitidine और gen tech यानि राज, next है आप CT स्केन कराने जाते हैं, CT यानि सिमितडीन और टेगामेट, so आपको लर्न हो गए होंगे, antacid के लिए आपको एक तो RCH लर्न करना है, दूसरा राच और CT, इन तीनों में ही आपको सारे antacid लर्न हो जाएंगे, उसके बाद है antihistamin, यानि ऐसी ड्रक्स जो एलर्जी के अगेंस्ट दी जाती है, इसके एक्जामपल है, दूसरा राच और साल्डी, अब इन नामों को कैसे लर्न करें, so इनकी ट्रिक है, so इसकी ट्रिक है, आपने वो सीरियल देखा होगा, जमाई राजा, जमाई राजा में जो एक्टरिस की माँ होती है, उसका नाम होता है, इसके ट्रिक है, वो है ट्रिक है, वो है ट्रैंकुलाइजर, ड्रग क्या होती है, ट्रैंकुलाइजर ऐसी ड्रग होती है, जो हमारे नर्वस सिस्टम पर जाकर काम कर देखिए, इसके एक्जामपल इतने खतरनाके हैं, देखिए, एप्रोनियाजर, नाडिल, क्लोरोडाइज़ अउकसाइड, मैप्रोबामेट और एक्वानिल, अब इन्हें कैसे याद करें, इनके लिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छी ट्रिक है, वो ट्रिक है, नारी मांगे इक्वाल क्लास, नारी मांगे इक्वल क्लास, नार मतलब नार्ड्रिल, आई, इप्रोने अजड मांगे मतलब मैप्रोमामेट, इक्वल यानि एक्वाने, ख्लास यानि क्लोरोडाजॉक्सपाइट, त्रेंकुलाइजर की ट्रिक क्या है, नारी मांगे इक्वल क्लास, अब इसके बाद जो next category द सब्सक्राइट, इसमें तीन इक्जामपल या रक्षे हैं, वैलम, वैरानोल और सिरोटोनिन, यानि इसके ट्रिक क्ने, तो संडे, को जेड़े हिंदी, में क्या बोलते हैं, वीरवार, बोलते हैं, तो आपको पता है, संडेस सिजदा हो लग डेये, प्जलिंक डिक को बसक् तो बार्बिटुरेट्स की ट्रिक क्या है? वीर, वार, ओल्ली, सोना, यानि वैलियम, वैरनॉल और सिरोटॉन. नेक्स ट्रिक है, नेक्स जो ड्रक्स की क्लास है वो है अनालजिसस. तो अनालजिसस ऐसी ड्रक्स होती है जो पेन को कम करती है, पेरलिसस में भी दी जाती है और प्लस में हमारे नर्वस सिस्टम में कोई भी डिस्टरबेंस होता है, मेंटली परिशान होते हैं कुछ लोग, तो उस टाइम पे भी एनालजिसस दी जाती है. सो एक्जाम्पल है, मॉर्फीन, हीरोईन, कोडीन, क्रोसिन, एस्प्रिन हो सकता है, इसे आपको लेर्ण करने में प्रॉब्लिम नहीं होगी, क्योंकि आपने कुछ नाम में भी पहले से सुन रखे हों. सो जो इसकी जो मैंने ट्रिक बनाई है, वो आज के टाइम को लेकर बनाई है, अब आपको पता है कि जो अब टाइम चल रहा है, वो कोरोना टाइम है, सो पूरी दुन्या कोरोना से परेशान है, सो इंडिया के लोग क्या कह रहे हैं, इंडिया के लोग कह रहे हैं हे मोदी अमित जी यानि अमित साहा मोदी जी और अमित साहस जी से कह रहे हैं नस्ट करो कोरोना यानि हे मोदी अमित जी नस्ट करो कोरोना हे मतलब हिरोईन मोदी यानि M stand for morphine अमित मतलब aspirin नस्ट यानि ये सब क्या है नार्कोटिक और करो मतलब अब इसके बाद जो next class है वो है antibiotics, so antibiotics ऐसी drugs होती है जो infection को treat करने में, मतलब infection में दी जाती है, so यह क्या करती है, यह human और animal के लिए toxic नहीं होती है, plus infection को बड़ी आसानी से ठीक कर देती है, so इसमें भी बड़े खतरनाक खतरनाक नाम दे रखे है, सलवारसन, प्रोंटोसिल, सलफानिल एमाइड और यह है सलफा पारडीन और एजोडाइज, so इसकी drugs क्या है, अब यह क्या है antibiotics, तो क्या हुआ है, जो दो एक्ट्रेस हैं, काफी मत्सूर एक्ट्रेस हैं, शिल्पा सेट्टी और सोनम आहुजा पागल हो गई है, so शिल्पा सेट्टी सोनम आहुजा पागल क्योंकि उन्होंने ज्यादा antibiotics ले ली है, क्योंकि मेलली क्या होता है, जो मॉडल है और एक्ट्रेस हैं यह ज्यादा से ज्यादा क्या कराती है, सर्जरी कराती रहती हैं, ज्यादा सर्जरी कराएंगी तो infection तो हो गई न, सो मीन क्या है, अब ट्रिक में देखते हैं, शिल्पा यानि सल्वार्संज शिट्टी यानि सल्फोनिलामाइड और सोनम मतलब सल्फा पारडीन, आहोजा यानि एजोडाइस, पागल यानि प्रोन टोसल, सो अंटिबाटिक की ट्रिक क्या है, शिल्पा, सेटी, सोनम, आहोजा पागल हो गई हैं, ज्यादा अंटिबाटिक लिएने से, next क्या है antiseptic or disinfectant antiseptic or disinfectant का function क्या होता है जो micro organism होते हैं उन्हें क्या करते हैं पूरी तरीके से खतम कर देते हैं या फिर उटकी growth को क्या करते हैं stop करते हैं इनके नाम आपने नॉर्मली घर में सुने होंगे Dittol है, Phenol है, Tincture of iodine है, Chloroformis तो आप generally सुनते आए हो antiseptic or disinfectant में अंतर क्या होता है antiseptic living wound पर यानि plant, sorry, animal पर इन सब पर यूज किये जाते हैं जिबकि disinfectant floor वगिरा पर पोच्छा देने में यूज होता है आपने देखा होगा ना, Phenol डाल कर पोच्छा दिया जाता है Dettol भी उसी में आता है, Tincture of iodine का भी वह यूज होता है Chloroform को lab में सफाई करने में यूज कर लेते है So आपको इन सब की I think कोई ज़रत नेंगे ट्रिक की, so ये आपको ऐसे ही लर्न हो जाएंगे So next है anti-fertility drugs So anti-fertility क्या है, बहुत ज़्यादा population बढ़ रही है आप कुछ भी ले सकते हैं, नेना नायरा ले सकते हैं इन्होंने anti-fertility drug use किये यानि नौर एथिन्डोन और नौविस्टॉ So एक बार मैं आपको रिव्यू करा देती हूँ सारी drugs की ट्रिक So चलिए देखते हैं, एक बार Antacid क्या है, RCH यानि Renatidine, Semitidine, Histamine इन्होंने इसका क्या है, सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया, RAS यानि Renatidine, GenTec और CT यानि Semitidine, Tagamet Next क्या है, next है Anti-histamine, Anti-histamine क्या है याद रखना है आपको, जमाई राजा की क्या है Durga Devi Patel निंग है, Durga Devi Sharmah है यानि Dimetab, Dimetane और Saladin Next क्या है ट्रैंकोलाइजर है ट्रैंकोलाइजर में क्या है, जो लेडीज है यानि जो नारी है, वो समाज में बराबर क्लास चाहते है, कि वही मुझे भी बराबरी का हक चाहिए So, ट्रिक क्या है, नारी मांगे इक्वल क्लास, यानि नाइडल, आप्रोनेयजर्ड, मैप्रोमामेट, एक्वनेल, क्लोरोडायज़ग, सिपाइ Next है, बर्बीटओरेट्स बर्बीटओरेट्स ग्यानि यानि वीरवार को क्या है, ओनली स्लिप यानि वैलियम, वैरणॉल और सिरोटॉन Next है, वह है, अनाल्जसस अब अनल्जिस में क्या है अनल्जिस कोडॉना टायम की ट्रिक ही, वो क्रोणा टायम चल रहा है तो ट्रिक भी कोडॉना टायप होनी चाहिए सो लोग हैं वो कहा रहे हैं हे मूदी अमित जी नस्ट करो कोरन यानि हीरोईन, मॉर्फीन, एस्प्रेन, नार्कोटिक, क्रोसिन और कोडी नेक्स्ट है एंटिबायोटिक, एंटिबायोटिक लेने से दो हीरोईन पागल हो गई हैं शिलपासेट्टी, सोनम आहोजा पागल हैं यानि सलवारसन, सलफॉनलामाइड, सोनम, सलफापायरदीन, एजोडायस, प्रोन तोसल एंटिसेटिक की मैने कोई ट्रिक ही नहीं बताई है क्योंकि ऐसे ही लर्न हो जाएंगे डिटॉल, फिनोल, टिंक्चरोफ, आयोडीन, क्लोरोफर्म एंटि-फाइटिलिटी ड्रग क्या है किस दे यूज की है सबसे पहले नैनाने और नायराने यानि नौरेथिंट्रोन और नौवेस्ट्रॉल, थैंक्यू सो मच पूर बाचिंग मी, आई होप आपको यह जो ड्रग से बहात अच्छी से लर्न हो गई है